नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे पॉलिटी का एक टॉपिक जिसका नाम है समितियां। यानी कि आज हम पढ़ेंगे संविधान सभा की कुछ समितियों के बारे में और उनके अध्यक्षों के बारे में। एग्जाम में ये प्रश्न अक्सर पूछे ही जाते हैं। ठीक है, हमारा जो संविधान बना था उसमें कई सारी समितियां थीं, जिन समितियों ने अपना अपना काम किया और हर एक समिति का एक अध्यक्ष था जिसके बारे में एग्जाम में पूछते हैं। तो आइए इनको पढ़ते हैं। ये संविधान सभा की समितियों की बात हो रही है जब संविधान का निर्माण हुआ था, ठीक है ना। संविधान का निर्माण करने के लिए एक संविधान सभा बनाई गई थी जिसने संविधान को बनाया था, तो उस समय कुछ समितियां बनी थी, उसी के बारे में आज हम जानकारी ले रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं आवास समिति की। आवास समिति के अध्यक्ष थे पट्टाभी सीतारमैया। बी पट्टाभी सीतारमैया को आवास समिति का अध्यक्ष बनाया था। कार्य संचालन संबंधी समिति के अध्यक्ष कौन थे? के एम मुंशी। के एम मुंशी कार्य, कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे। इसके बाद राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति थे। इनको राष्ट्रीय ध्वज संबंधी तदर्थ समिति का अध्यक्ष चुना गया था। संविधान सभा के कार्यकरण संबंधी समिति का अध्यक्ष बनाया गया था जी वी मावलंकर को। ठीक है, ये एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, राजेंद्र प्रसाद भी पूछ चुके हैं एग्जाम में। अगला दिया गया राज्यों संबंधी समिति। तो राज्यों से संबंधित जो समिति थी उसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू जी, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। इसके बाद मौलिक अधिकार से संबंधित समिति है, अल्पसंख्यक और जनजातीय और अपवर्जित क्षेत्रों संबंधी सलाहकार समिति के अध्यक्ष थे पटेल जी, वल्लभ भाई पटेल जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था मौलिक अधिकार संबंधी समिति का अध्यक्ष। अल्पसंख्यक मामले ये देख रहे थे, जनजातीय और अपवर्जित क्षेत्रों संबंधी सलाहकार समिति के ये अध्यक्ष बनाए गए थे। और इनका प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछ चुके हैं। और इनको भारत का पहला क्या बताया गया था, जल्दी से कमेंट करके बताएं। आप ये पढ़ चुके हैं, प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखे हैं तो आपको ये फैक्ट मिल चुका है। इसके बाद अगला नाम है अल्पसंख्यकों के उपसमिति। अल्पसंख्यकों की उपसमिति भी थी, एक थी अल्पसंख्यक समिति जिसके अध्यक्ष तो थे वल्लभ भाई पटेल, अल्पसंख्यकों की उपसमिति के अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी। मौलिक अधिकार संबंधी उपसमिति के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। इसके बाद पूर्वोत्तर सीमांत जनजातीय क्षेत्र और आसाम के अपवर्जित और आंशिक रूप से अपवर्जित क्षेत्रों संबंधी उपसमिति के अध्यक्ष थे गोपीनाथ बारदोलोई, ये बनाए गए थे इस समिति के अध्यक्ष। इसके बाद अगली समिति है अपवर्जित और आंशिक रूप से अपवर्जित क्षेत्र, असम के क्षेत्रों को छोड़कर, ठीक है, वो वाला असम का क्षेत्र था। अब ये असम के क्षेत्रों को छोड़कर जो और आंशिक क्षेत्र हैं, अपवर्जित क्षेत्र हैं, उनके संबंध में उपसमिति बनी थी। इसके अध्यक्ष बने थे ए बी ठक्कर। संघीय शक्तियों संबंधी समिति के अध्यक्ष बने थे जवाहरलाल नेहरू। ये बहुत एग्जाम में पूछ चुके हैं, दोनों को याद रखना है। संघीय शक्तियों से संबंधित समिति, संघीय संविधान समिति, दोनों के अध्यक्ष ही जवाहरलाल नेहरू बनाए गए थे।
प्रारूप समिति के अध्यक्ष तो बहुत बार, इसमें तो पता नहीं कितने बार कितने सारे एग्जाम में पूछ चुके हैं। प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी इसके अध्यक्ष बने थे बी आर अंबेडकर जी, ठीक है। इसके बाद है प्रक्रिया विषयक नियमों की संबंधी समिति के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद बने थे। संचालन समिति के अध्यक्ष भी यही बनाए गए थे और वित्त एवं स्टाफ समिति के अध्यक्ष भी राजेंद्र प्रसाद को ही बनाया गया था। अगला दिया गया है प्रत्यय पत्र संबंधी समिति, तो इसके अध्यक्ष बने थे अय्यर जी, अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर जी, ये बने थे प्रत्यय पत्र संबंधी समिति के अध्यक्ष। तो यहाँ पर हमने कुछ संविधान की सभा की समितियाँ देखी, उनके अध्यक्ष देखे। आई होप सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहेगा क्योंकि इससे प्रश्न एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो छोटा सा वीडियो है, आप सभी इसको अच्छे से याद कर लें, एक से दो बार देखेंगे तो आपको सारी समितियों के अध्यक्ष याद हो जाएंगे। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मोर अपडेट के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप study for civil services की किसी भी पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को फॉलो कर सकते हैं। आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए उन पर कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. Thank you so much.